नमस्कार एवरीवन, rajasthan patwari भर्ती परीक्षा 23 Oct 2021 evening shift के राजस्थान जीके के प्रश्नों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन से राजस्थान के प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा, अभी तक आपने Unacademy का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही आप प्ले स्टोर से Unacademy का ऐप डाउनलोड करें और अपनी प्रिपरेशन को Unacademy के प्लेटफॉर्म से जुड़कर आप बेहतर बना सकते हैं। चलिए तो फिर अब हम स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पेपर को, कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न आपके सामने है, कछवाहा राजवंश के संस्थापक का नाम आपसे पूछा गया है। तो कछवाहा राजवंश के संस्थापक कौन है? दूल्हे राय। और दूल्हे राय को ही हम किस नाम से भी जानते हैं? तेजकरण के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। ठीक है, इन्हीं को कछवाहा राजवंश के संस्थापक कहा जाता है। चलिए जी, इसके बाद देखिए और कौन सा प्रश्न यहाँ पे एग्जाम में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 73 देखिए, राजस्थान उच्च न्यायालय की प्रमुख पीठ कहाँ पे है? बिल्कुल आसान सा सवाल है और आंसर हो जाएगा जोधपुर में है। उसके बाद अगला 74 नंबर का क्वेश्चन देखिए, राजस्थान जीके का, 56 बेसिन किस जिले में स्थित है? तो Banswara, B option perfect answer होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, 74, 75 नंबर का क्वेश्चन देखिए, 75 नंबर का क्वेश्चन, मारवाड़ में दामना क्या है? एक प्रकार का लोकगीत है, ओढ़नी है या एक प्रकार का नृत्य है? तो ये एक प्रकार की ओढ़नी है, सी ऑप्शन परफेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं, 76 नंबर का क्वेश्चन देखिए, गरासिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? गरासिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला डांस है वालर डांस। ठीक है, बिना वाद्य यंत्रों के किया जाने वाला ये राजस्थान का नृत्य है। ठीक है, और इसी के साथ ये शंकरिया, पणिहारी, गुड़ला ये गरासिया जनजाति से संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट 77 नंबर का क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा जोड़ा गलत है दोस्तों, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए मीराबाई का मंदिर चित्तौड़गढ़ में है, मेड़ता में है, बिल्कुल सही बात है। एकलिंग जी का उदयपुर में है, करणी माता का देशनोक में है, सूर्य मंदिर क्या भरतपुर में है? यह गलत बात है दोस्तों। एक सूर्य मंदिर झालावाड़ में आता है और एक जयपुर में भी आता है हमारे, तो झालावाड़ कहो या जयपुर कहो, दो सूर्य मंदिर हैं, तो भरतपुर गलत है, डी ऑप्शन। अगला देखिएगा, अगला राजस्थान जीके का प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में 1857 की क्रांति का केंद्र नहीं था? अजमेर, नीमच, आउवा। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा जयपुर, क्रांति का केंद्र नहीं था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अगला सवाल देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर अस्सी देखिए, कौन सा बेमेल है? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर में आता है, सरिस्का अलवर में है, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में, केवलादेव घना पक्षी विहार ये करौली में नहीं है दोस्तों, ये भरतपुर में है। सी ऑप्शन परफेक्ट आंसर होगा। 81 नंबर का क्वेश्चन देखेंगे, राणा सांगा के द्वारा लड़ी गई निम्न लड़ाइयों का सही कालक्रम क्या होगा? दोस्तों आज Morning shift में भी हल्दी आ, मतलब युद्ध का क्वेश्चन पूछा गया था, वहां पर भी सीक्वेंस ही पूछी गई थी और वापस से ये सवाल आ गया है दोस्तों। खातौली का युद्ध कब लड़ा गया था? 1517 में लड़ा गया था। गागरोन का 1519 में, और बयाना का युद्ध आप सभी जानते हैं 1527 में। तो आंसर क्या हो जाएगा? दो तीन एक, यानी कि सी ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट 82 नंबर का सवाल देखेंगे। राजस्थान के राज प्रमुख का पद कब समाप्त हुआ? देखिए राज प्रमुख का पद समाप्त करके इसके स्थान पर कौन सा पद सृजित किया गया था? राज्यपाल का, और ये समाप्त किया गया था 1 नवंबर 1956, यानी कि एकीकरण इसी दिन कंप्लीट हुआ था। चलिए सर नेक्स्ट 82 के बाद देखिएगा 83 नंबर का सवाल, राजस्थान जीके का 84 नंबर का क्वेश्चन देखिए। नीमू चना किसान आंदोलन हत्याकांड राजपूताना की किस रियासत में हुआ था? अलवर में हुआ था दोस्तों, 1925 में हुआ था, ध्यान रखिएगा। मैं आपको ये भी क्लियर कर देता हूँ, किसान आंदोलन से क्वेश्चन आ रहा है, मॉर्निंग में भी आया था और Evening shift में भी आया था। मॉर्निंग में चवरी करके आया था और यहाँ पे नीमू चना का क्वेश्चन आया है। चलिए जी आगे बढ़िए, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन सुमेलित करना है। तारागढ़ किला अजमेर में आता है, सब जानते हैं। जयगढ़ जयपुर में आता है, मेहरानगढ़ जोधपुर में आता है, कीर्ति स्तंभ चित्तौड़गढ़ में आता है। बहुत आसान सा सवाल है। 86 नंबर का क्वेश्चन देखिए, संत बुरी बाई अलग का कार्य क्षेत्र कौन सा है? 86 नंबर का क्वेश्चन है और यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? मेवाड़ हो जाएगा, बी ऑप्शन। चलिए जी आगे चलते हैं, नेक्स्ट 87 नंबर का सवाल देखिए। निहाल चंद किसके दरबार में निहाल चंद आधिकारिक दरबारी चित्रकार के रूप में कार्यरत थे? मोरध्वज निहाल चंद, बनी ठणी, सावंत सिंह, किशनगढ़ चित्रशैली, यानी कि बी ऑप्शन परफेक्ट आंसर।
अगला देखिए नेक्स्ट 88 नंबर का क्वेश्चन, हवा महल को लेकर सवाल है दोस्तों। हवा महल जयपुर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से उत्तर दीजिए। हवा महल पांच मंजिला है, बिल्कुल सही बात है। सवाई प्रताप सिंह के द्वारा बनाया गया था वन सेवन डबल नाइन में, बिल्कुल सही बात है। हवा महल में नौ सौ तिरासी झरोखे जटिल डिजाइनों से सजाई गई खिड़कियां हैं, ये नौ सौ तिरासी नहीं है, नौ सौ तिरपन है, यानी कि वन और सेकंड सही आंसर हो जाएगा। ये लीजिए सी ऑप्शन। चलो आगे बढ़ो, नेक्स्ट अगला सवाल, अगला क्वेश्चन देखिए राजस्थान जीके में 91 नंबर का, कुंडा पंथ के प्रेरणता कौन थे? आंसर हो जाएगा मल्लीनाथ जी, ए ऑप्शन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला सवाल देखेंगे। ये देखिए 93 नंबर का, राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बेल बूटे की छपाई की परंपरागत कला के लिए जाना जाता है? तो आंसर आएगा सांगानेर, सांगानेर जयपुर में आता है, डी ऑप्शन। उसके बाद अगला देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन 95 नंबर का सवाल आपके सामने है। हाड़ौती का सुरंगा मेला कहा जाता है किसे? देखिए हाड़ौती क्षेत्र में क्वेश्चन बहुत इजी है। रामदेवरा का मेला यहाँ हाड़ौती में लगता ही नहीं है, परबतसर पुष्कर, तीनों गलत है भैया। चंद्रभागा मेला झालावाड़ में लगता है, झालरापाटन झालावाड़, ठीक, ए ऑप्शन। उसके बाद अगला देखिए 96 नंबर का सवाल देखिए, कौन सा युग्म सही है, कौन सा सुमेलित है? 96, तो यहाँ पे सुमेलित कौन सा हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। राजस्थान साहित्य अकादमी 96 में बी ऑप्शन परफेक्ट आंसर। अगला सवाल देखेंगे, अगला राजस्थान जीके का प्रश्न देखिए, आर्ट एंड कल्चर से आ रहा है। हम राजस्थान हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर डिस्कस कर रहे हैं। तिल चौथ मनाई जाती है, तो तिल चौथ मनाई जाती है दोस्तों माघ के महीने में, माघ कृष्ण चतुर्थी, यानी कि ए ऑप्शन परफेक्ट आंसर होगा। ठीक है, और आप सभी अपना स्कोर कमेंट करके बताएं कि आपका स्कोर कितना हो रहा है इस पेपर में, अगर आपने इस शिफ्ट का पेपर दिया है। और इसी के साथ अगर आप राजस्थान प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप Unacademy के प्लेटफॉर्म से जुड़कर अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बना सकते हैं। आज ही Unacademy का ऐप डाउनलोड करें। इसी के साथ ये Unacademy का ऑफर चल रहा है प्लस सब्सक्रिप्शन का, इसमें आप अगर वन ईयर का ज्वाइन करते हैं तो थ्री मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको एक्स्ट्रा मिलेगा और ट्वेंटी फोर मंथ का ज्वाइन करते हैं तो फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल आपको फ्री मिलेगा। इसके साथ ये फ्री टेस्ट सीरीज Unacademy के प्लेटफॉर्म पर आप देख सकते हैं। एवरी संडे मॉर्निंग में दस बजे ये टेस्ट सीरीज रहती है, इसको ज्वाइन करके आप स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हैं। अगला देखिए, अगली इम्पोर्टेंट बात, अगर आप कांस्टेबल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये योद्धा नाम से फ्री टेस्ट सीरीज है, इसका भी आप आनंद उठा सकते हैं। Unacademy के ऐप को आज ही आप डाउनलोड करें। इसके अलावा ये कई बैच कोर्सेज Unacademy के प्लेटफॉर्म पे चल रहे हैं। पटवारी का एग्ज़ाम आज हो गया है, आरएस का एग्ज़ाम होने वाला है, वीडियो का बैच चल रहा है दोस्तों तेईस अक्टूबर से, यानी कि कल से शुरू होगा, तो आज ही आप Unacademy Plus को ज्वाइन कर सकते हैं, बैच का आनंद आप उठा सकते हैं। फ्री क्लासेस भी Unacademy के प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हैं। फ्री क्लासेस को देखने के लिए ये कोड यूज़ करें, इससे फ्री क्लास को आप अनलॉक कर सकते हैं VISHAL36 के साथ। धन्यवाद दोस्तों।